जय भोलेनाथ दोस्तों, आठ बज के बयालीस मिनट हो गई है रात की, eight point forty two P M, रात की आठ बज के बयालीस मिनट। और सबसे पहले हम लोग DISCLAIMER देखते हैं। इस DISCLAIMER को पढ़ना अनिवार्य है, मैंडेटरी है। ये मेरे हर वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में बिलो द टाइटल लिखा हुआ रहता है। तो आज छः तारीख है और मंडे है, क्या मंडे नहीं है, मंडे है ना अभी, हाँ मंडे है, छः तारीख है, मंडे है और अभी आठ बज के तिरालीस मिनट हो गई है, eight forty three P M. तो अभी हम एनालिसिस करेंगे फॉर टुमारो सात तारीख, यानी कि कल मंगलवार है, सेवेंथ दिसंबर ट्यूसडे के लिए। तो देखिए, ऑलरेडी मैंने तीन बज के आठ मिनट पे आपको वीडियो बना के बता दिया था कि कल तेजी वाला दिन होगा। तीन बज के आठ मिनट पे वीडियो बनाया था। और इस वीडियो पे ध्यान रखिएगा, minimum likes required will be three three thousand. If any single like lesser than three thousand, then ये याद रखिएगा नो मोर वीडियोस। और इसको आप प्यार समझिए, रिक्वेस्ट समझिए, धमकी समझिए, कुछ भी समझिए। तो सबसे पहले आज का निफ्टी बंद हुआ सोलह नौ सौ बारह। पिछले कुछ दिनों की सबसे लोवेस्ट क्लोजिंग आई आज निफ्टी में। जिस दिन सोलह हज़ार सात सौ बयासी का भी लो बनाया था उस दिन भी इतनी नीचे क्लोजिंग नहीं आई थी। तो ये सबसे लोवेस्ट क्लोजिंग है पिछले काफ़ी दिनों की, काफ़ी दिनों की, सोलह हज़ार नौ सौ बारह। चलिए, और आज BANKNIFTY क्लोज हुआ पैंतीस हज़ार सात सौ पैंतीस पे स्पॉट में। ये सारे मैं स्पॉट के फिगर बोल रहा हूँ, फ्यूचर के नहीं। आ जाता हूँ मैं सीधा चार्ट्स पे। और आज पीसीआर पॉइंट सेवेंटी वन पे बंद हुआ है, point seventy one, zero point seventy one, ये देख सकते हो आप लोग। तो काफ़ी ज़्यादा ओवरसोल्ड है। और जो आप लोग, जो आप लोग वीकली पीसीआर देखते हो वो कितना बंद हुआ वो भी बता देता हूँ आपको। मैं ये देखता हूँ, लेकिन मैक्सिमम लोग कुछ और देखते हैं, तो वो भी वो इसमें दिख जाएगा। जो वीकली पीसीआर है वो बंद हुआ आज पॉइंट फोर्टी फोर पे। तो दोनों ही काफ़ी ओवरसोल्ड है। कल एक बड़ा बाउंस बैक वाला दिन रहेगा, ये याद रखिएगा, ठीक है। अब मैं सीधा चार्ट पर आ जाता हूँ निफ्टी का।
तो मैंने तीन बज के आठ मिनट पे आपको बोल भी दिया था, आपने देखा भी होगा वीडियो में। और वेबिनार का मैंने अब पैंतीस हज़ार रुपया रख दिया है, बहुत वो भी काफ़ी सस्ता है, मैंने चालीस नहीं किया, लेकिन दस तारीख के बाद चालीस हज़ार रहेगा। दस से अठारह के बीच में जो भी ज्वाइन करेगा, यानी आखिरी हफ्ते में तब वही रहेगा। Nine six three five four seven six seven double eight मेरा व्हाट्सअप नंबर है। आपको व्हाट्सअप पे अपना नाम, अपनी सिटी का नाम, अपनी एक सेल्फी फ़ोटो भेजना रहेगा। ये तीन महीने की क्लासेस रहेगी, मोर देन थ्री मंथ्स, क्योंकि हम अठारह तारीख से क्लास स्टार्ट कर रहे हैं और इकतीस मार्च तक चलेगी। और इसमें सिर्फ सैटरडे एंड संडे को क्लास होती है, दो घंटे की एक क्लास होती है मिनिमम। चौबीस क्लास आपको मिनिमम मिलेगी, ठीक है। बीच बीच में कभी छुट्टी रख ले तो उसको दूसरे दिन रख देंगे, तो उसकी भी रिकॉर्डिंग मिलेगी। और लगभग सारे टॉपिक कवर करते हैं। जो लोग ये टाइम पास करने के लिए मैसेज करते हैं, सर आप क्या सिखाते हैं, तो मैं बोलता हूँ बाबा जी का घंटा सिखाता हूँ, मत आना। तो निफ्टी का आज देखो अच्छा खासा बैंड बजा दिया। तो कल मैंने आप लोग को बोला था डार्क क्लाउड कवर है तो एक बड़ा कैंडल बनेगा, तो बन गया फ्राइडे को, सॉरी। तो आज एक, आज अगर आप ठीक से देखोगे तो आज इसको, इस कैंडल को आप मारूबोजू कैंडल बोलोगे। हालांकि काफ़ी बड़ी नहीं बनी, लेकिन क्लियर कट बुलिश कैंडल है, है क्लियर कट बियरिश कैंडल है, क्योंकि आज की ओपनिंग लगभग आज का हाई था, दो सौ नौ की ओपनिंग थी, दो सौ सोलह का हाई था, और आज की क्लोजिंग लगभग आज का लो है। देखिए आप, आज का लो था सिक्सटीन एट नाइन्टी वन और आज का क्लोजिंग है नौ सौ बारह। तो मुझे लगता है कल मिनिमम इतना तो निफ्टी जरूर आएगा, सत्रह हज़ार पचास तो कल डेफिनेटली आएगा, लेकिन हो सकता है कल सत्रह दो सौ भी आ जाए। सत्रह हज़ार पचास तो कल डेफिनेटली आपको स्क्रीन पे दिखाऊंगा मैं। नौ सौ बारह पे क्लोज हुआ, ठीक है। अब आ जाइए थोड़ा सा पोस्टमार्टम करते हैं मूव्स का, आने वाले दिनों में क्या हो सकता है, क्योंकि ये बहुत बड़ा महीना है। अगर आप देखो यहाँ पे आज के दिन को अगर हम छोड़ भी दें तो एक दो तीन चार, ये चार दिन बचे इस वीक के। उसके बाद अगली वीक के एक दो तीन चार पाँच, नौ दिन। उससे अगली वीक के एक दो तीन चार पाँच, चौदह दिन। और ये भी एक दो तीन चार, अट्ठारह दिन अभी भी बचे हैं एक्सपायरी को, और मंथ को कंप्लीट होने में उन्नीस दिन बचे हैं। आज के दिन को छोड़ भी दें तो अट्ठारह ट्रेडिंग डेज बचे हुए हैं, तो बहुत उठापटक हो सकती है। आपको पता है एक दिन में पाँच सौ पॉइंट का ऊपर नीचे हो सकता है। तो इस मेरा जो मानना है, कल तेजी, परसों बोथ साइड वॉलेटिलिटी, मतलब लेकिन अल्टीमेटली डाउन साइड। कल तेजी, परसों परसों बुधवार है, सुबह तेज, दोपहर को मंदा, मतलब वो क्रेडिट पॉलिसी, ये भी हो सकता है। थर्सडे को लगभग मंदा रहेगा, लेकिन दो बजे बाद मंदी खत्म। उसके बाद दस को तेजी, चौदह को तेजी, यहाँ से कंटिन्यू तेजी रहेगी, जो मुझे लगता है इक्कीस तारीख तक चलेगी तेजी। तो नौ तारीख को दो बजे बाद मैं तेज़ी करूँगा लंबी, कल के लिए तेज़ी करूँगा, लेकिन परसों मैं मुझे लगता है बहुत साइड रहेगा मूव, सुबह तेज, सेकेंड हाफ में मंदी, और थर्सडे को मंदी। तो ये तो मैंने आपको ओवरऑल बता दिया, ये सब कैलकुलेशन आप कभी नहीं सीख पाओगे, ये सिर्फ मैं ही समझा पाऊँगा कभी मेरी क्लासेस में। अब आ जाइए, एक मिनट, ड्राइंग ही गलत हो गई। देखिए निफ्टी का किसी भी हालत में निफ्टी इस लाइन को तोड़ना नहीं चाहिए, बस ये ध्यान रखिए। ये मुझे मैक्सिमम अभी बॉटम लग रहा है इन दिनों का। अब ये लाइन कहाँ पे आती है, सोलह सात सौ पच्चीस के करीब। तो इसके नीचे की मैं कोई भी क्लोज नहीं देख रहा हूँ आने वाले दिनों में। सोलह सात सौ पच्चीस के नीचे कोई भी हालत में क्लोज नहीं करेगा, आप लोग लिख लो, किसी भी किताब में लिखना लिख लो। सोलह हज़ार सात सौ पच्चीस के नीचे क्लोजिंग नहीं आएगी, और इसी महीने में एक बार आप सत्रह हज़ार छः सौ के ऊपर जरूर जाओगे। दोनों बातों को आप नोट कर लो। नीचे में सोलह, आज का लो कितना था, एट नाइन्टी वन, तो मैं बोल रहा हूँ सोलह हज़ार सात सौ पच्चीस के नीचे की क्लोजिंग आएगी ही नहीं अभी, सात सौ पच्चीस के नीचे की अगर आती है तो बहुत बड़ी मंदी है फिर, ठीक है, लेकिन नहीं आएगी, मैं आपको बोल रहा हूँ। सोलह सात सौ पच्चीस के नीचे की क्लोजिंग नहीं आएगी। आज का लो एट नाइन्टी था और नौ सौ पे क्लोज हुआ, यानी कि मैं दो सौ पॉइंट नीचे की बात ही कर रहा हूँ। और इसी महीने में आप मिनिमम सत्रह छः सौ देखोगे इसी महीने में, वो भी इक्कीस से बाईस तारीख तक पहुंच जाएंगे हम। कितना पहुंचोगे, सत्रह हज़ार छः सौ मिनिमम। तो दो चीज़ें आपको बता दिया, मंदी का, मंदी करना है, इंटरडे करना है, अब पोजिशनल नहीं, ठीक है, intraday with strict stop loss. कब करना है मेरा वीडियो आएगा। तो ये बड़ा सपोर्ट बन गया आपको दिख रहा है। और अगर मैं टारगेट बनाऊं, सॉरी, सत्रह हज़ार छः सौ यही बन रहा है टारगेट। इसके ऊपर अगर क्लोजिंग आ गई तो भाई साहब आपका ये सब अठारह दो सौ तक भी आएगा मार्केट, अठारह हज़ार पचास तक भी आएगा। तो यहाँ तक तो तैयार रहेगा, आएगा मार्केट। लेकिन अभी कल नहीं, कल नहीं ये सब, कल का तो दिन मैंने आपको बता दिया, कल तेज़ी वाला ज़्यादा रहेगा। तो ये मैंने एनालिसिस कर दिया। अब इसी का वीकली चार्ट इसलिए देखना पड़ेगा कि पिछले वीक में इसने एक स्पिनिंग टॉप बनाया था, इस वीक में क्या खेल खेलेगा। स्पिनिंग टॉप बनाया लेकिन लो नहीं तोड़ा, आप देखो स्पिनिंग टॉप का, तो इसका मतलब ये वीक में शायद ये लो टूटेगा ही नहीं, 782 वाला टूटना होगा तो कल सुबह ही टूट सकता है बस। कल अगर सुबह टूटा तो टूटा, तो नहीं, नहीं तो नहीं टूटेगा ये। तो अभी भी इस वीक में बड़ी तेज़ी वाली क्लोजिंग आ सकती है। हालांकि ओपनिंग यहाँ की है, तो ये कैसे करेगा फिर, इसको इतनी बड़ी ला देगा क्या कैंडल, अठारह हज़ार, क्या बात है भाई। अभी तक तो वीकली में दम दिख रहा है, लेकिन अगर ये लो तोड़ के नीचे जाए और इंट्राडे में मतलब उसके नीचे क्लोज आ जाए तो फिर खतरनाक हो गया, ये याद रखिएगा। अब आया था BANKNIFTY के चार्ट में। BANKNIFTY भी ऐसे के ऐसे वीक बनाया, तो यहाँ पे आप देखो BANKNIFTY ने एक डबल बॉटम ऑलरेडी बना रखा है। ये बॉटम को देखिएगा आप, ये बॉटम, ये तारीख भी बता देता हूँ इसका, ऊपर आप देखिए दिख रहा होगा thirty five three fifty nine लो बनाया था सत्ताईस अगस्त 2021, सत्ताईस अगस्त 2021, ट्वेंटी सेवन्थ अगस्त 2021 को 359 का लो बनाया था, thirty five thousand three fifty nine. और ये कुछ दिन पहले अभी 29 तारीख को इसने 327 का लो बनाया, तो लगभग एक डबल बॉटम बना चुका है। तो अब 327 शायद ही मुझे लगता है क्लोजिंग बेसिस टूटेगा BANKNIFTY में। आज का लो कितना था, 696, तो 327 क्लोजिंग बेसिस आप स्टॉप लॉस रख लो और BANKNIFTY एक बार मिनिमम आपको 37,700 तक जाएगा, मिनिमम, मिनिमम।
ठीक है। तो नीचे में आपको इसके नीचे की क्लोज नहीं आने वाली, सैंतीस तीन सौ के नीचे की नहीं आएगी आप, सॉरी पैंतीस तीन सौ के नीचे की, और सैंतीस सात सौ आपका बीस या इक्कीस तारीख तक डेफिनेटली आ जाएगा BANKNIFTY। लेकिन इन बीच में जो डेली की उठापटक है वो मैं आपको अलग से बताऊंगा, ठीक है। मैं लंबा बात भी आपको कर दिया, तो बस ज़्यादा कुछ है नहीं। वेबिनार का भी बता दिया, सब कुछ बता दिया, लाइक्स कितने देने हैं वो भी बता दिया, मर्जी आपकी है। जय जिनेंद्र, जय भोलेनाथ, जय जय हिंद।